प्याज किसानों की समस्याएँ कम होने का नाम नहीं ले रही। प्याज का दाम महाराष्ट्र किसानों को पिछले करीब चार महीनों से रुला रहा है। ज्यादा लागत के बावजूद उन्हें औने पौने दाम पर व्यापारियों को प्याज बेचना पड़ रहा है। पीड़ित किसान national agriculture cooperative marketing federation of India यानी नाफेड को भी कम दाम मिलने के लिए कसूरवार ठहरा रहे हैं। वो इसके प्रबंधन को कोस रहे हैं, क्योंकि सहकारी संस्था होने के बावजूद नाफेड ने पिछले साल के मुकाबले इस बार आधे दाम पर प्याज खरीदा, जिससे व्यापारियों को भी कम दाम पर प्याज खरीदने का मौका मिल गया। दरअसल नाफेड की स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को गांधी जयंती के अवसर पर हुई थी। यह multi state cooperative society act के तहत गठित है। नाफेड की स्थापना किसानों को लाभ पहुँचाने और कृषि उपज के मार्केटिंग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से की गई थी। लेकिन आज महाराष्ट्र के किसान न सिर्फ इस संस्था के कारनामों से गुस्से में हैं, बल्कि इससे नफरत तक करने लगे हैं। सबके लिए पिछले साल के मुकाबले महँगाई बढ़ गई है, लेकिन नाफेड की नज़र में महँगाई घट गई है। तभी तो उसने पिछले साल के मुकाबले किसानों से आधे दाम पर प्याज खरीदा। महाराष्ट्र के करीब 15 लाख प्याज उत्पादक किसान इस साल कम दाम की वजह से चपेट में हैं। महाराष्ट्र राज्य कांदा उत्पादक शेतकरी संगठन में पुणे जिला के अध्यक्ष प्रमोद पानसरे ने नाफेड को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने प्याज बाजार की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए नाफेड को दोधारी तलवार के रूप में इस्तेमाल किया है। पिछले साल नाफेड के जरिए करीब 23 से 24 रुपए प्रति किलो प्याज खरीदा गया। हालाँकि वही प्याज इस साल 10 से 12 रुपए प्रति किलो पर खरीदा गया। नाफेड द्वारा प्याज के बाजार मूल्य को कम करने के कारण व्यापारी वर्ग को भी कम कीमत पर प्याज खरीदना पड़ा। दरअसल प्याज की उत्पादन लागत में जबरदस्त इजाफा हुआ है। रासायनिक खाद और दवाओं के दाम बढ़ गए हैं। पेट्रोल डीजल की मजदूरी बढ़ी है। कुल मिलाकर जहाँ उत्पादन की लागत हर तरफ से काफी बढ़ गई है, वहीं नाफेड ने पिछले साल की तुलना में लगभग आधी कीमत पर प्याज खरीदा। दूसरे शब्दों में कहें तो प्याज उत्पादक किसानों को सचमुच लूट लिया गया। सरकार ने नाफेड के माध्यम से कम कीमत पर प्याज खरीदकर बाजार मूल्य को कंट्रोल करने की कोशिश की। दूसरे शब्दों में केंद्र सरकार ने प्याज उत्पादकों के खिलाफ नाफेड को दोधारी तलवार के रूप में भी इस्तेमाल किया है। किसान उम्मीद कर रहे हैं कि जो प्याज बचा है या जो स्टोर है उसे कम से कम बाजार में अच्छा भाव मिलेगा, लेकिन उनकी इस उम्मीद पर भी पानी फिर गया। खराब वातावरण की वजह से किसानों के ज्यादातर भंडारित प्याज सड़ चुके हैं। इससे किसानों को डबल मार पड़ी है। इस वर्ष प्याज की खेती में वृद्धि का प्रारंभिक अनुमान जनवरी महीने में ही आया था। महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक किसान संघ ने इस संबंध में केंद्र सरकार को प्याज के निर्यात को बढ़ाने और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयास किया है, लेकिन केंद्र की उपेक्षा के कारण प्याज के बम्पर उत्पादन के बावजूद प्याज की मात्रा का निर्यात नहीं हो पाया।
पानसेरे का आरोप है कि प्याज का निर्यात बढ़ने की बजाय घट गया। घरेलू बाजार प्याज बाजार में कीमतों में गिरावट के कारण प्याज उत्पादक किसान आर्थिक संकट में है। यह केवल सरकार की गलत नीति के कारण है। प्याज के दाम में अगर थोड़ी भी बढ़ोतरी होती है तो निर्यात पर तत्काल रोक लगाकर किसानों को दुविधा में फंसाने की कोशिश की जाती है। केंद्रीय टीम बनाकर कीमतों को नियंत्रित करने के लिए कई उपाय किए जाते हैं। किसानों को दुविधा में फंसाने का हर संभव प्रयास किया जा रहा है, लेकिन जब बाजार भाव गिर जाता है तो किसानों को राहत देने के लिए कोई उपाय नहीं किया जाता। मार्च के बाद से प्याज उत्पादन लागत के लगभग आधे पर प्याज बेचा जा रहा है। सरकार की गलत नीतियों के कारण प्याज बाजार में कीमतें बढ़ने को तैयार नहीं है। यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस संबंध में शासकों के साथ साथ विपक्षी दल भी निष्क्रिय है। यह बहुत बड़ी त्रासदी है कि एक कृषि प्रधान देश में किसानों के लिए कोई नहीं बचा। पड़ोसी देश पाकिस्तान में प्राकृतिक आपदाओं के कारण कृषि को भारी नुकसान हुआ है। कृषि उपज की कीमतें आसमान छू गई, वहां प्याज का भाव भी आसमान पर है। ऐसे समय में महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक किसान संगठन की मांग है कि केंद्र पाकिस्तान को अधिक से अधिक कृषि उपज और प्याज का निर्यात करे और देश के किसानों को राहत प्रदान करे। महाराष्ट्र राज्य कांदा उत्पादक शेतकरी संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि प्याज की उत्पादन लागत प्रति किलो 16 से 18 रुपए तक पहुंच रही है। प्याज की खेती में लगने वाले इनपुट की लागत कई गुना बढ़ गई है, लेकिन प्याज का दाम एक रुपए से लेकर औसतन पाँच से सात रुपए तक ही मिल रहा है। ऐसे में किसानों की इनकम डबल कैसे होगी? प्याज का दाम इतना घटने के पीछे नाफेड ही कसूरवार है। किसान खेती नहीं करेगा तो फिर उसकी आजीविका कैसे चलेगी? लेकिन घाटे का सौदा भी ठीक नहीं, फिर भी एक दो साल तक वो घाटा सहकर देखता है। यही हाल महाराष्ट्र के प्याज किसानों का भी है। उन्होंने खेती कम कर दी लेकिन बंद नहीं की। प्याज उत्पादकों का कहना है कि इस साल प्याज की खेती करना महंगा हो गया है क्योंकि बीज के भाव भी बढ़ गए हैं और महंगे बीज और रोपण की लागत में वृद्धि हुई है, जबकि दाम एक से आठ रुपए किलो तक ही औसतन मिल रहा है। वहीं महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि सरकार खुद वैज्ञानिक तरीके से देखे कि प्रति किलो प्याज उत्पादन की लागत कितनी आ रही है और उसके बाद दूसरी फसलों की तरह उस पर भी पचास फीसद मुनाफा तय करके उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य तय कर दे। उससे कम दाम पर खरीद कर खरीदी बंद हो जाएगी, तब जाकर प्याज किसानों के हालात सुधरेंगे। किसानों ने बताया कि प्याज राज्य की नकदी फसल है और इसके दाम रातों रात बढ़ते और गिरते हैं। दाम बढ़ने की उम्मीद से एक बार फिर रिस्क उठाते हुए खरीफ सीजन में किसानों ने प्याज की खेती पर जोर दिया है। Bureau report, market times TV.